Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ heavy hair oiling and tie या जूड़ा की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो कैसी लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि जशन की वीडियो तो आप सब बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो I hope आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ हमने जशन को करवाया है हेयर वॉश और अब उसके बाल अच्छी तरह से सूख चुके हैं। हमें उसके बालों में करनी है Oiling और उसका जूड़ा करना है। आप देख सकते हैं कि उसके बाल अच्छी तरह से सूख गए हैं और आज Oiling के लिए मैंने Parachute oil का यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है या फिर आपको स्कैल्प इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है या फिर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम है ना, तो आप कोकोनट ऑयल का यूज़ कीजिए। इसके फ़ायदे सिर्फ विंटर्स में नहीं, समर में भी इसके बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं। बहुत ज़्यादा ये ऑयल चिपचिप नहीं करता है। आप चाहे तो थोड़ा कम ऑयल ले सकते हैं, मतलब ज़्यादा आप हैवी Oiling मत कीजिए, क्योंकि गर्मियों में स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है। इस ऑयल के सिर्फ बालों पर नहीं, हमारी स्किन के लिए भी ये वाला ऑयल बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। आ, मैं रात को सोते टाइम इसके दो से तीन बूंदें अपने फेस पर लगाती हूँ, अपनी आँखों पर मसाज करती हूँ। बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। अगर आपके दाग धब्बे भी है ना, तो इस ऑयल की दो से तीन बूंदें अपने फेस पर रात को लगाकर सोएं, आपके दाग धब्बे बिल्कुल, जो पिंपल्स के निशान भी रह जाते हैं ना, वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इतना अच्छा ये वाला ऑयल है। तो देखिए सबसे पहले मैं उसकी स्कैल्प पर अच्छी तरह से ऑयल लगा रही हूँ। जशन के बालों में ऑयल काफ़ी ज़्यादा लगता है, चाहे गर्मियाँ हो चाहे सर्दियाँ हो। मुझे उसके बालों में Oiling करने में कम से कम पंद्रह मिनट लग जाते हैं। उसके बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल लगता है और अगर मैं कम ऑयल लगाती हूँ ना, तो जब अगले दिन फिर मुझे उसका जूड़ा करना होता है, फिर Oiling करनी ही पड़ती है। उसके बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी है, बालों में ऑयल बहुत ज़्यादा लगता है। सबसे पहले मैं स्कैल्प पर अच्छी तरह से ऑयल लगाऊंगी, उसके बाद मुझे लेंथ पर भी अच्छी तरह से ऑयल लगाना है। जशन के बालों में काफ़ी ज़्यादा ऑयल लगता है। बाद में मैं उसे पटका वेयर कर देती हूँ जूड़ा करके। तो देखिए लेंथ पर भी मैं अच्छी तरह से ऑयल लगा रही हूँ। आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल भी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे बालों के लिए। ये दोनों ऑयल मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आप चाहे तो एमवे कंपनी का कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कोकोनट से वो वाला ऑयल तैयार किया जाता है। बहुत ही अच्छे उसके फ़ायदे हैं। अगर आप Oiling टाइम पर करेंगे ना, तो आपकी बालों से रिलेटेड कितनी प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी। आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम ठीक होगी, डेंड्रफ की, इचिंग की, मतलब सिर्फ Oiling करने से ही हमारे बाल बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। ये नहीं है कि आपको हर टाइम Oiling करके रखनी है। आप चाहे तो सैटरडे को Oiling कर सकते हैं, संडे को हेयर वॉश कर लीजिए, या फिर हेयर वॉश करने से दो तीन घंटे पहले Oiling कर लीजिए। बस आपको Oiling ज़रूर करनी है। आपको अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं रखना है, सूखा सूखा नहीं रखना है। अगर हम अपने बालों को ज़्यादा सूखा रखेंगे तो हमारे बाल टूटने शुरू हो जाएंगे, हमारे बाल कमज़ोर हो जाएंगे। तो देखिए लेंथ पर भी मैं अच्छी तरह से ऑयल लगा रही हूँ, मसाज कर रही हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जशन के बालों में काफ़ी ज़्यादा ऑयल लग जाता है। तो Oiling मैंने उसके कर दी है। अब मुझे उसका जूड़ा करना है। जूड़ा करने के लिए सबसे पहले टेंगल्स को रिमूव करना है। काफ़ी ज़्यादा जशन के बालों में टेंगल्स पड़ जाते हैं क्योंकि बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी है और बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं, जिस वजह से जब मैं उसे हेयर वॉश करवाती हूँ उसके बाद उसके बालों में बहुत ज़्यादा टेंगल्स होते हैं। आप ना अपने बालों को ज़्यादा खुला मत छोड़ा कीजिए, मतलब ब्रेड बनाकर रखें, चाहे लूज़ ब्रेड बनाकर रखें। ज़्यादा ना जूड़ा करके रखने से या फिर ज़्यादा हर टाइम बाल खुले छोड़ने से भी हमारे बाल कमज़ोर होते हैं, बाल टूटने लग जाते हैं। ये कुछ बातों का अगर हम ध्यान रखेंगे ना तो हमारी हेयर फॉल की प्रॉब्लम काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। अच्छे शैम्पू का यूज़ कीजिए, कंडीशनर का यूज़ कीजिए, सीरम का यूज़ कीजिए, Oiling टाइम पर कीजिए। दही आप अपने बालों पर लगा सकते हैं, एलोवेरा जेल का आप यूज़ कर सकते हैं। ये सारी चीज़ों के इतने अच्छे फ़ायदे हैं हमारे बालों पर। जो लस्सी होती है ना, दही की लस्सी, खट्टी लस्सी, वो आप गर्मियों में अपने बालों में डाल सकते हैं। उससे भी बाल इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, इतने ज़्यादा सिल्की हो जाते हैं। घर पर ही आप ये वाली सारी चीज़ें यूज़ करके अपने बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमें महंगे प्रोडक्ट का ही यूज़ करना है। आप डव का कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं, क्लिनिक प्लस शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, आयुर शैम्पू यूज़ कीजिए, काफ़ी अफोर्डेबल शैम्पू है, काफ़ी कम कम प्राइस पर आप उसकी वन के जी की पूरी बॉटल बाई कर सकते हैं। डव का कंडीशनर यूज़ कीजिए, शैम्प सीरम का यूज़ कीजिए, दही का यूज़ कीजिए, एलोवेरा जेल अपने बालों पर लगाएं, कोकोनट ऑयल या मस्टर्ड ऑयल अपने बालों पर लगाएं, ब्रेड बनाकर रखें। आ, मतलब अपने बालों में ज़्यादा टेंगल्स पड़े मत रहने दीजिए, टेंगल्स को निकाल कर लूज़ ब्रेड बनाकर आप रख सकते हैं। ये सब चीज़ें करने से ना आपके बालों में सिर्फ़ और सिर्फ आपको फ़ायदे ही देखने को मिलेंगे, आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी। तो देखिए गाइज़, मैंने जशन की ब्रेड बना दी है, उसका जूड़ा मैंने कर दिया है। अब मुझे उसे पटका वियर करना है। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye.